Hello students, good morning, myself Ruby. तो बच्चों आज स्टार्ट करने जा रहे हैं हम साइंस का सेकंड चैप्टर जिसका नाम है हमारा घर। ठीक है बच्चों, तो घर किस प्रकार, कितने प्रकार के होते हैं और किस प्रकार से बनना चाहिए, ये सब हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सुरक्षित रहने के लिए हम सभी को घर की आवश्यकता होती है। हमारा घर सर्दी, गर्मी, वर्षा, चोरों तथा जंगली जंतुओं आदि से हमारी रक्षा करता है। घर भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। कुछ घर छोटे होते हैं जबकि कुछ घर बड़े होते हैं। कुछ घर ईंटों और पत्थरों से बनाए जाते हैं जबकि कुछ घर मिट्टी और तिनके से बनाए जाते हैं। तो बच्चों, घर की आवश्यकता हमारे लिए क्यों होती है? सुरक्षित रहने के लिए। ठीक है, जो हमारा घर होता है वो हमको सर्दी, गर्मी, वर्षा, ठीक है, तथा चोरों व जंगली जंतुओं और जानवरों से हमारी रक्षा करता है। ठीक है, घर भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे कि कुछ घर छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, कुछ ईंट पत्थरों से बनाए जाते हैं तो कुछ मिट्टी व तिनकों से बनाए जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए आगे हम पढ़ते हैं। घरों को मुख्य रूप से दो वर्गों में बांटा गया है। पहला दिया है कच्चे घर और दूसरा पक्के घर। तो घर होते हैं बच्चों, उनको कितने भागों में बांटा गया है? दो घर। पहले नंबर पर कच्चे घर और दूसरे नंबर पर पक्के घर। ठीक है, इधर साइड में दिया हुआ है एक बॉक्स में ब्लू कलर से, क्या आप जानते हैं गर्म क्षेत्रों में घरों की छतें ऊंची बनाई जाती हैं जिससे कि घर में ठंडक रहे। तो बच्चों, जो गर्म क्षेत्र होते हैं जहाँ पर गर्मी ज़्यादा पड़ती है, उन घरों की छत क्या होती है? ऊंची बनाई जाती है, जिससे कि वो छत जैसे कि तप जाती है, गर्मी से गर्म हो जाती है, तो उस उसके कारण जो घर है उसमें गर्मी ना पहुँचे। ठीक है, घर जो है वो ठंडा बना रहे। ठीक है, इसलिए गर्म क्षेत्रों के घरों की छतें कैसी बनाई जाती हैं? ऊंची बनाई जाती हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं हम कच्चे घर के बारे में पढ़ते हैं। पहली हेडिंग क्या है हमारी? कच्चे घर। मिट्टी, बांस, घास फूस, लकड़ी आदि से बने घर कच्चे घर कहलाते हैं। कच्चे घर अपेक्षाकृत कम मजबूत होते हैं। कच्चे घर अपेक्षाकृत कम मजबूत होते हैं। कच्चे घर अधिकांशतः गाँवों में देखने को मिलते हैं। तो बच्चों, जो कच्चे घर होते हैं वो किस किस से बनाए जाते हैं? मिट्टी, बांस, घास फूस, लकड़ी आदि से बनाए जाते हैं। ठीक है, और ये कैसे होते हैं? कम मजबूत होते हैं। जो हमारे पक्के घर होते हैं उनसे अपेक्षाकृत कम मजबूत होते हैं। ठीक है, और कच्चे घर हमको अधिकांशतः कहाँ देखने को मिलते हैं? गाँवों में। ठीक है बच्चों, चलिए आगे दी हुई है नेक्स्ट हेडिंग पक्के घर। पक्के घरों के बारे में पढ़ते हैं। पक्के घर किस प्रकार से बनाए जाते हैं?
ईंट, सीमेंट, लकड़ी, लोहे आदि से बने घर पक्के घर कहलाते हैं। पक्के घर मजबूत और सुरक्षित होते हैं। नगरों में अधिकांश घर इसी प्रकार के होते हैं। तो बच्चों, जो पक्के घर होते हैं वो किस किस से बनाए जाते हैं? ईंट, सीमेंट, लकड़ी, लोहे आदि से बनाए जाते हैं और ये कैसे होते हैं? मजबूत होते हैं, ठीक है, और मजबूत और सुरक्षित होते हैं। और ये घर अधिकांशतः कहाँ पर मिलते हैं? नगरों व शहरों में, ठीक है बच्चों। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट, आपने क्या सीखा? जो ऑरेंज कलर से हेडिंग बनाकर दी हुई है, आपने क्या सीखा, ठीक है। अभी तक जो हमने पढ़ लिया उसमें क्या सीखा, उससे रिलेटेड हमसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, कच्चे घर के निर्माण में प्रयुक्त होने वाली किन्हीं दो वस्तुओं के नाम लिखिए। तो जो कच्चे घर में हम प्रयोग में लेते हैं उन दो वस्तुओं के नाम लिखना है। तो पहले नंबर पर हमने लिख दिया मिट्टी और दूसरे नंबर पर बांस, ठीक है बच्चों। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्के घर के निर्माण में प्रयुक्त होने वाली किन्हीं दो वस्तुओं के नाम लिखिए। तो यहाँ पर हमको क्या लिखना है? पक्के घर में प्रयुक्त होने वाली या प्रयोग होने वाली किन्हीं दो वस्तुओं के नाम। तो पहले नंबर पर हम लिखेंगे ईंट और दूसरे नंबर पर सीमेंट, ठीक है बच्चों, समझ में आया। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हेडिंग दी हुई है घर, अच्छे घर की विशेषताएं, ठीक है बच्चों। जो अच्छे घर होते हैं उनकी क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए वो पढ़ते हैं हम। सबसे पहले दिया हुआ है हेडिंग हवादार, ठीक है। तो इसके लिए हम पढ़ते हैं, एक अच्छा घर हवादार होना चाहिए, इसमें वायु के आने जाने के लिए खिड़कियां एवं रोशनदान होने चाहिए। तो बच्चों अच्छा घर किस प्रकार से होना चाहिए? उसमें हवा होने, अच्छा घर हवादार होना चाहिए, हवा आने के लिए और जाने के लिए उसमें क्या होनी चाहिए? खिड़कियां होना चाहिए, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पर, नाली की व्यवस्था। दूसरी हेडिंग क्या दी हुई है बच्चों? नाली की व्यवस्था। एक अच्छे घर में गंदे पानी की निकासी की पूर्ण व्यवस्था होनी चाहिए। सभी नालियाँ ढकी हुई होनी चाहिए ताकि मच्छर एवं अन्य कीटों से बचाव हो सके। इसके अतिरिक्त वर्षा के जल की निकासी की भी उचित व्यवस्था होनी चाहिए। तो बच्चों, एक अच्छे घर की क्या विशेषता होती है कि उसमें जो गंदा पानी होता है उसके निकलने के लिए अच्छी से पूर्ण व्यवस्था होनी चाहिए। जो नालियाँ होती हैं वो कैसी होनी चाहिए? ढकी होनी चाहिए, जिससे कि मच्छर ना पनप सकें, ठीक है। और बरसात का जो पानी होता है उसकी निकासी के या निकलने के लिए भी एक उचित व्यवस्था होनी चाहिए, ठीक है बच्चों। जिस प्रकार से हमें इधर डायग्राम में बनाकर दिया हुआ है, ये ये बरसात का पानी है वो अलग से निकल रहा है, ठीक है। नालियाँ भी कैसी बनी हुई हैं, ढकी हुई, ठीक है बच्चों। तो एक अच्छे घर की विशेषता होती है कि उसकी जो गंदा पानी है उसकी निकासी की अच्छे से व्यवस्था होनी चाहिए, ठीक है। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट हेडिंग, सुरक्षा व्यवस्था।
एक अच्छे घर की दीवारें एवं दरवाजे मजबूत होने चाहिए। छत की दीवारें ऊंची होनी चाहिए अथवा उन पर ग्रिल लगी होनी चाहिए। सभी दरवाजे और खिड़कियां अच्छी तरह खुले एवं बंद होने वाले होने चाहिए। तो बच्चों, जो एक अच्छे घर की सुरक्षा व्यवस्था किस प्रकार से होनी चाहिए कि जो घरों की दीवारें होती हैं वो कैसी होनी चाहिए, मजबूत होनी चाहिए। और जो छत की दीवारें होती हैं ना, वो ऊंची होनी चाहिए या फिर उन पर ग्रिल लगी होनी चाहिए। जो पाइपिंग की लाइन लगा देते हैं ना, उसी को ग्रिल बोलती हैं, ठीक है। ग्रिल लगी होनी चाहिए और सभी दरवाजे और खिड़कियां अच्छी तरह खुलने एवं बंद होने वाले होने चाहिए, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हेडिंग दी हुई है हरियाली। एक अच्छे घर में तथा उसके आसपास पेड़ पौधे होने चाहिए। पौधे वायु को शुद्ध करते हैं और वातावरण को स्वच्छ बनाते हैं। तो बच्चों, जो अच्छे घर की क्या विशेषता होनी चाहिए कि उसके आसपास और घर के अंदर या आसपास क्या होने चाहिए, पेड़ पौधे होना चाहिए, ठीक है। पौधों व पौधे से हमें क्या मिलती है, शुद्ध वायु मिलती है, ठीक है। और वातावरण कैसा रहता है, स्वच्छ रहता है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हेडिंग दी हुई है स्वच्छता। स्वच्छता के बारे में पढ़ते हैं। एक अच्छा घर साफ सुथरा होना चाहिए। घर को साफ रखने के लिए कुछ प्रयत्न करने आवश्यक हैं, जैसे पहले नंबर पर दिया हुआ है, घर में प्रतिदिन झाड़ू और पोंछा लगाना चाहिए, ठीक है बच्चों। आगे दिया हुआ है वॉश बेसिन, स्नान गृह और शौचालय पूर्ण रूप से साफ होने चाहिए। वॉश बेसिन क्या होता है बच्चों, जो हमारे वॉशरूम के बाहर एक डलिया लगी रहती है जिसमें हम हैंड वॉश करते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, वॉश बेसिन। स्नान गृह जो हमारा वॉशरूम होता है, शौचालय जिसमें हम शौच के लिए जाते हैं, ठीक है, वो क्या होने चाहिए, पूर्ण रूप से साफ सुथरे होने चाहिए। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट हेडिंग, मच्छरों एवं अन्य हानिकारक कीटों को नष्ट करने के लिए कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग करना चाहिए। तो बच्चों, मच्छरों एवं हानिकारक कीटों को नष्ट करने के लिए किसका प्रयोग करना चाहिए, कीटनाशक दवाइयों का, ठीक है, जिनसे कीटों का नाश हो। आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट दिया हुआ है, इसके लिए हमको नेक्स्ट पेज पर जाना होगा। नेक्स्ट पॉइंट दिया हुआ है, चीज़ों को प्रयोग करने के बाद उन्हें यथावत रख देना चाहिए। तो हम जो घर में जिन चीज़ों का हम प्रयोग करते हैं उनका प्रयोग करने के बाद या उपयोग करने के बाद हमें वहीं पर वापस रख देना चाहिए, ठीक है बच्चों। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट, पर्दे और चादरें नियमित रूप से धुलनी चाहिए। जो हमारे घरों में पर्दे लगे होते हैं और जो बेड पर चादर बिछी रहती हैं उनको कैसे नियमित रूप से धुलनी चाहिए, ठीक है बच्चों। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट, फर्नीचर, दरवाज़ों आदि की नियमित रूप से झाड़ पोंछ होनी चाहिए। जो हमारे फर्नीचर होते हैं, दरवाजे होते हैं, उनकी क्या होना चाहिए, नियमित रूप से झाड़ पोंछ होनी चाहिए, ठीक है बच्चों।
आगे दिया हुआ है नेक्स्ट, कूड़े करकट इत्यादि को ढके हुए कूड़ेदान में डालना चाहिए। जो हमारा कूड़ा करकट होता है उसको किसमें डालना चाहिए बच्चों? ढके हुए कूड़ेदान में, ठीक है। और इसको इधर उधर, कूड़े को इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए। आगे दिया हुआ है याद रखने योग्य बातें। याद रखने योग्य बातों में फर्स्ट दिया हुआ है, घर सर्दी गर्मी वर्षा चोरों तथा जंगली जंतुओं आदि से हमारी रक्षा करता है। ठीक है बच्चों, घर हमारी किस किस से रक्षा करता है? सर्दी से, गर्मी, वर्षा, चोरों तथा जंगली जंतुओं से। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट पॉइंट, कच्चे घर मिट्टी, बांस, घास फूस आदि से बनते हैं। कच्चे घर अधिकांशतः गाँवों में देखने को मिलते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट पॉइंट दिया हुआ है, पक्के घर ईंट, सीमेंट, लकड़ी, लोहे आदि से बनते हैं। नगरों में अधिकांशतः इसी प्रकार के पक्के घर होते हैं। ठीक है, ठीक है बच्चों, आगे दिया हुआ है नेक्स्ट पॉइंट, एक अच्छे घर में वायु आने जाने के लिए खिड़कियां एवं रोशनदान होने चाहिए। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट पॉइंट, हमें अपने घर की प्रतिदिन सफाई करनी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ याद रखने योग्य बातें थी जो कंप्लीट होती हैं। आगे दिया हुआ है हमें अभ्यास प्रश्न, तो कुछ अभ्यास प्रश्न दिए हुए हैं जिनको हम सॉल्व करते हैं। फर्स्ट नंबर पर दिया हुआ है का नंबर पर सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। तो बच्चों यहाँ पर हमको तीन ऑप्शन मिलेंगे जिसमें हमारा जो सही ऑप्शन होगा उस पर हम राइट का निशान लगा देंगे। ठीक है, तो पहला प्रश्न है, सुरक्षित रहने के लिए हम सभी को किसकी आवश्यकता होती है? नंबर एक घर की, नंबर दो भोजन की, नंबर तीन सोने की। तो सुरक्षित रहने के लिए हम सभी को किसकी आवश्यकता होती है बच्चों? घर की। जो हमारा पहला ऑप्शन है वो सही है, तो उसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे। ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, पक्के घर बने होते हैं। नंबर एक ईंट सीमेंट से, नंबर दो मिट्टी घास फूस से, नंबर तीन इन सभी से। तो जो पक्के घर होते हैं वो बच्चों किससे बने होते हैं? ईंट सीमेंट से। तो हमारा जो पहला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, उसके आगे हम राइट का निशान लगाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट दिया हुआ है थर्ड नंबर पर, एक अच्छा घर कैसा होना चाहिए? नंबर एक हवादार, नंबर दो स्वच्छ, नंबर तीन दोनों। तो अच्छा घर कैसा होना चाहिए बच्चों? उस हवादार भी होना चाहिए, स्वच्छ भी होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीसरे नंबर पर ये दोनों। ठीक है, तो हम तीसरे नंबर के आगे राइट का निशान लगा देंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। चौथे नंबर पर दिया हुआ है, गांव में अधिकांश घर कैसे होते हैं? नंबर एक पक्के, नंबर दो कच्चे, नंबर तीन दो मंजिला। तो गांव में अधिकांशतः घर कैसे होते हैं बच्चों? कच्चे। तो जो हमारे सेकंड नंबर का ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा, उसके आगे हम करेक्ट का निशान लगाएंगे। ठीक है, आगे दिया हुआ है पाँचवें नंबर पर, हमें अपना घर कैसा रखना चाहिए? नंबर एक साफ, नंबर दो गंदा, नंबर तीन बिखरा हुआ। तो हमें अपना घर कैसा रखना चाहिए बच्चों? साफ। ठीक है, तो इसका जो पहला वाला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, उसके आगे हम राइट का निशान लगाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज पर ख नंबर पर दिया हुआ है उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर कुछ हमें शब्द दिए गए हैं जिनमें से हमें चुनकर खाली स्थानों में भरना है। तो पहला खाली स्थान दिया हुआ है पक्के घर मजबूत और सुरक्षित होते हैं। ठीक है बच्चों, तो जो हमारा पहला खाली स्थान है उसमें हम क्या भर देंगे? सुरक्षित। ठीक है, आगे दिया हुआ है नेक्स्ट दूसरे नंबर का खाली स्थान, कच्चे घर अधिकांशतः कहाँ देखने को मिलते हैं बच्चों? गाँवों में। तो हमारा जो दूसरा खाली स्थान है उसमें हम क्या लिख देंगे? गाँवों में। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट तीसरे नंबर पर, घर में उचित व्यवस्था होनी चाहिए। किसकी व्यवस्था होनी चाहिए बच्चों? प्रकाश की। तो जो हमारा तीसरा खाली स्थान है उस पर हम प्रकाश लिख देंगे। ठीक है, आगे दिया हुआ है फोर्थ नंबर का, घर साफ सुरक्षित एवं कैसा होना चाहिए बच्चों? आरामदायक। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन था हमारा, घर साफ सुरक्षित तथा कैसा होना चाहिए? आरामदायक। ठीक है, तो इसमें जो फोर्थ नंबर का खाली स्थान है उसमें हम क्या लिख देंगे? आरामदायक। ठीक है, आगे दिया हुआ है फिफ्थ नंबर पर, कच्चे घर मिट्टी बांस तथा और किससे बनाए जाते हैं बच्चों? घास फूस से। ठीक है, तो जो हमारे पाँचवें नंबर का खाली स्थान है उस पर हम लिख देंगे घास फूस। ठीक है बच्चों, तो हमारे ये खाली स्थान कंप्लीट होते हैं। आगे दिया हुआ है ग नंबर पर, सही कथन के सामने सही का तथा गलत कथन के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है कच्चे घर अधिक मजबूत नहीं होते। तो बच्चों ये बिल्कुल सही है, जो कच्चे घर होते हैं वो मजबूत नहीं होते हैं। तो इसके आगे हम राइट का निशान लगाएंगे। आगे दिया हुआ है सेकंड नंबर पर, पक्के घरों में रसोई रसोई घर, शौचालय, स्नान घर तथा कुछ अन्य कमरे होते हैं। तो ये भी बिल्कुल सही है, इसके आगे भी हम राइट का निशान लगाएंगे। आगे दिया हुआ है तीसरे नंबर पर, घर में हवा आने के लिए पर्याप्त खिड़कियां होनी चाहिए। तो ये भी बिल्कुल सही है, इसके आगे भी हम राइट का निशान लगाएंगे। ठीक है, आगे दिया हुआ है फोर्थ नंबर पर, घर में गंदे पानी की निकासी के लिए उचित व्यवस्था नहीं होनी चाहिए। तो ये तो बिल्कुल गलत दिया हुआ है बच्चों, घर में गंदे पानी की निकासी के लिए उचित व्यवस्था होनी चाहिए। तो इस पर हम क्या लगाएंगे? गलत का निशान, ठीक है, क्रॉस लगा देंगे। आगे दिया हुआ है फिफ्थ नंबर पर, घर में प्रतिदिन झाड़ू पोछा लगाना चाहिए। तो ये तो बिल्कुल सही दिया हुआ है, इसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे। ठीक है बच्चों, तो ये हमारे सही और गलत कंप्लीट होते हैं। आगे दिया हुआ है घ नंबर पर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसके लिए हम बच्चों नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। पहला प्रश्न दिया हुआ है हमारा, घर हमारे लिए क्यों आवश्यक है? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, सुरक्षित रहने के लिए हमें घर की आवश्यकता होती है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न दिया हुआ है अगला, घर कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक के नाम लिखिए। तो बच्चों इसका उत्तर होगा, घर दो प्रकार के होते हैं, नंबर एक कच्चा घर, नंबर दो पक्के घर। ठीक है, तो पहले नंबर पर क्या हो जाएगा, कच्चे घर, और दूसरे नंबर पर पक्के घर। ठीक है बच्चों, समझ में आया। नेक्स्ट आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तीन पर, पक्के घर किन किन वस्तुओं से मिलकर बनते हैं? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, पक्के घर ईंट, सीमेंट, लकड़ी, लोहे आदि से मिलकर बनते हैं। ठीक है बच्चों, समझ आया। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट प्रश्न फोर्थ नंबर पर, अच्छे घर की पांच विशेषताएं लिखिए। ठीक है, अच्छे घर किस प्रकार से होना चाहिए उसकी हमको पांच विशेषताएं लिखनी है। ठीक है, तो उत्तर, अच्छे घर की पांच विशेषताएं निम्न हैं। नंबर एक, एक अच्छा घर हवादार होना चाहिए। नंबर दो, वायु के आने जाने के लिए खिड़कियां एवं रोशनदान होने चाहिए। नंबर तीन, एक अच्छे घर में गंदे पानी की निकासी की पूर्ण व्यवस्था होनी चाहिए। नंबर चार, घर की दीवार एवं दरवाजे मजबूत होने चाहिए। ठीक है बच्चों। नंबर पाँच, एक अच्छे घर में तथा उसके आसपास पेड़ पौधे होने चाहिए। ठीक है बच्चों, समझ में आया। ये क्या थी हमारे अच्छे घर की पांच विशेषताएं थी। आगे दिया हुआ है नेक्स्ट प्रश्न, घर को स्वच्छ रखने के लिए आवश्यक कोई चार कार्य बताइए। तो हम हमारे घर को किस प्रकार से स्वच्छ रख सकते हैं उसके लिए हमें चार कार्य बताने हैं। ठीक है बच्चों, तो इसका उत्तर देखते हैं। घर को स्वच्छ रखने के लिए आवश्यक चार कार्य निम्न हैं। नंबर एक, घर में प्रतिदिन झाड़ू और पोछा लगाना चाहिए। नंबर दो, वॉश बेसिन, स्नान गृह और शौचालय पूर्ण रूप से साफ होने चाहिए। वॉश बेसिन बच्चों मैंने बताया था क्या होता है, हमारे वॉशरूम के बाहर लगा रहता है जिसमें हम हैंड वॉश करते हैं। एक डलिया टाइप की बनी होती है जिसमें नल लगा रहता है। ठीक है, उसको वॉश बेसिन बोलते हैं। स्नान गृह हमारा वॉशरूम होता है और शौचालय जिसमें हम शौच के लिए जाते हैं। ठीक है बच्चों, आगे दिया हुआ है नेक्स्ट पॉइंट, पर्दे और चादरें नियमित रूप से धुलनी चाहिए। ठीक है, आगे दिया हुआ है फोर्थ नंबर पर, कूड़े करकट इत्यादि को ढके हुए कूड़ेदान में डालना चाहिए। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से हम हमारे ये चार पॉइंट कंप्लीट होते हैं जो कि एक स्वच्छ रखने के लिए आवश्यक होती हैं। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे। ठीक है बच्चों, तब तक के लिए आप इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन कीजिए और अच्छे से इस वीडियो को देखिए। अगर उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमको कमेंट्स करके बता सकते हैं। ठीक है बच्चों, Thank you.